नमस्कार, आप सभी का इस चैनल में स्वागत है। आज हम लोग सूचना के अधिकार अधिनियम 2005 के तहत मुख्यमंत्री जनता दरबार भवन में rti कैसे लगाएंगे, इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। भारत के संविधान के अनुच्छेद 19 में बताया गया है कि सूचना का अधिकार जनता का मौलिक अधिकार है, इसलिए भारत के किसी भी सरकारी कार्यालय में हम लोग rti लगा सकते हैं और वहां से वांछित सूचना प्राप्त कर सकते हैं। मैंने बिहार के मुख्यमंत्री जनता दरबार भवन मुख्यमंत्री सचिवालय में rti लगाकर कुछ जानकारियाँ प्राप्त करने का यहाँ प्रयास किया था। आप लोग भी यदि मुख्यमंत्री कार्यालय से, मुख्यमंत्री सचिवालय से किसी भी तरह की सूचना प्राप्त करना चाहते हैं तो आप प्रपत्र को द्वारा आप सूचना मांग सकते हैं। आप लोग देखें, मैंने यहाँ लिखा है लोक सूचना पदाधिकारी जनता दरबार भवन मुख्यमंत्री सचिवालय देशरत्न मार्ग पटना। अपना नाम भर देंगे, पूरा पता लिखेंगे। आप मुख्यमंत्री कार्यालय से या जिस भी कार्यालय से आप सूचना मांगना चाहते हैं उसमें पॉइंट टू पॉइंट आप सूचना मांग सकते हैं। जैसे मैंने एक मुख्यमंत्री जनता दरबार में एक शिकायत किया है, ऑनलाइन शिकायत किया था, उसी के संबंध में मैंने यहाँ जानकारी मांगी थी। मैंने मुख्यमंत्री जनता दरबार में मुख्यमंत्री कार्यालय में दिनांक इतना को एक आवेदन पत्र नंबर इतना से ऑनलाइन किया था। मुझे इस संबंध में जानकारी प्राप्त प्रदान करें। मेरे आवेदन पर अब तक की गई कार्रवाई की दैनिक प्रगति रिपोर्ट दी जाए, जैसे मेरा आवेदन कब और किस अधिकारी के पास पहुंचा या उसके पास कब तक रहा और इस दौरान उन्होंने इस संबंध में क्या कदम उठाए। इसी तरह आप लोगों को जो जानकारी चाहिए, जो जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं, पॉइंट टू पॉइंट एक दो तीन चार करके आप लोग सूचना मांग सकते हैं। ध्यान रखें कि एक ही विषय वस्तु से सूचना मांगनी है और सूचना मांगने में जो लिखेंगे वह 150 अक्षर से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। उसके बाद जिन्हें यह फॉर्म है तो वो फॉर्म में भर के ले सकते हैं, जिन्हें फॉर्म उपलब्ध नहीं है वो सादा कागज़ पर भी इसी तरह लिखकर आप सूचना मांग सकते हैं। सूचना मांगने के लिए दस रुपये का शुल्क के रूप में पोस्टल ऑर्डर दिया जाता है या डिमांड ड्राफ्ट दे सकते हैं या non judicially non judicial stamp भी दे सकते हैं। प्रायः भारतीय पोस्टल ऑर्डर का उपयोग किया जाता है, इसलिए मैंने यहाँ पोस्टल ऑर्डर दिया। मैंने दस रुपये का भारतीय पोस्टल ऑर्डर दिनांक इतना से रसीद संख्या इतना से विभाग कार्यालय को भुगतान किया। इस प्रकार करके आप मुख्यमंत्री कार्यालय से भी सूचना मांग सकते हैं।
आपको शीघ्र ही सूचना प्रदान की जाएगी। अपना हस्ताक्षर कर देंगे, अपना मोबाइल नंबर, पूरा पता यहाँ लिख देंगे, जिस भी ज़िले से आप संबंधित हैं वहाँ दे देंगे और जिस भी राज्य से संबंधित होंगे तो वहाँ डाल देंगे, अपना दिन दे देंगे। इस प्रकार हम लोग भारत की हर जनता यह सूचना का अधिकार अधिनियम के तहत अपना प्रपत्र को भर के किसी भी कार्यालय से सूचना मांग सकता है। इसमें किसी भी पदाधिकारी को यह पूछने का अधिकार नहीं है कि आपने सूचना क्यों मांगा, आपको क्यों सूचना चाहिए, क्योंकि भारत की जनता टैक्स के रूप में सरकार को अपना रुपया देती है और जनता को जानने का हक है कि उसकी रुपया टैक्स के रूप में जो जमा होती है, सरकार उसे किन किन कामों में खर्च करती है और किस प्रकार खर्च करती है। अतः हम सभी भारतीय को इसका उपयोग अवश्य करना चाहिए, जिससे हम लोगों को वांछित सूचना, वांछित जानकारी ससमय मिलता रहे। वीडियो उपयोगी लगे तो एक दूसरे को शेयर अवश्य करें। जो पहली बार चैनल को देख रहे हैं वो लाल कलर का सब्सक्राइब लिखा हुआ उसे दबा लें और बेल आइकन को भी दबा लें, जिससे उन्हें शीघ्र ही किसी भी वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए और वह भी इस तरह की जानकारी शीघ्र ही ले सकें। जय हिंद।